वेलकम है रैंसीमिलेटर की एक new series में और यह रैंसीमिलेटर की बिलकुल नई सीरीज स्टार्ट हो रही है और उस रिस का यह पहला episode है और मैं नई सीरीज तरे स्टार्ट कर रहा हूं क्योंकि पहले वाली series है उसमे मैंने काफी सारे changes कर दिये थे फिर ट्रीज में फिर से लगा नहीं सकता और उसमें काफी ज्यादा चीज़े भी मैंने पचेस कर लिए थी जिस वज़े से वो जो सेफ गेम था वो डीसेंट अपडेट आने के बाद काफी ज्यादा लैक कर रहा था तो मैंने सोचा कि एक नई स्टार्ट करते हैं और इस बार सब कुछ जो है प्रॉपर तरीकी से बनाएंगे और शुरू में जब उस वाली स्रीज में मैंने काफी साइच बनाई थी तो अलग साब से बनाई थी मतलब मिल्किंग मशीन भी नहीं थी काओ की बिडिंग का भी नह है काफी साइच नई गेम में आ चुकी है तो मैं सोच रहा हूं कि बिल्कुल एकदम ब्रैंड न्यू स्रीज स्टार्ट करूं वैसे पहले वाली स्रीज भी सेव है अभी उसके बाद में मैं चाहें तो वीडियो बना सकते हैं मकी फिलाल अभी के लिए बैस्ट है कि नई और मैंने यहां पर कुछ चीज है बना भी लिए मतलब यह मैंने होर्स के लिए जो है यहां पर बान रेडी कर लिए और यह जो पुराने वाला बान मिलता है यह मैंने तोड़ा नहीं इसको में यूजण करनेवाल हूँ अपनी गाड़ीों की पारकिंग के लिए और यहां मैंने अभी यह table store रखी हुई है और एक घर भी मैंने बना लिया है घर मतला complete तो नहीं हुआ है यह वाला घर जो पहले से होता है मतला पहले तो 6 साथ वा करते थे अब सिफ 4 ही आते है तो पहले तो यहां पर जैसे मैं दिखा दूँ यहां बुक में जो अपनी blue book है इसमें 6 आ लिया है और यह एक coop लगा दिया इसके अंदर और यहां से मैं gate खोल के इसके अंदर यहां पर जा सकता हूं और यहां पर काफी space है इधर भी काफी सारे मुर्गे मुर्गयां गूम सकते हैं और इस बार मैंने सोचा है कि रैंच को जाधा ना फिला के लिमिटे बनाए है मतल बड़े barn थे उनमें काफी जाधा issue हो रहे थे बाद में इसलिए मैं छोटे छोटे बनाऊंगा जैसे यह वाला है मुर्गयों के लिए एक ही है तो इसमें जितनी आ पाएंगी उतनी रखेंगे बाकी इधर काउस के लिए मैं बना रहा हूं एक छोटा सा यहीं कंपलीट होन हमें आपने काउस पर्चेस करके में आने कि कि नौममली इस वाली घड़ में तो आने सकती एक जो बड़े वाल ट्रब्स है और बड़े वाला ट्रॉक्स हैं और भी तो यह लेनी कोई तो मुझे पृदड पर जाना पड़ेगा और अभी फिलाल मैं सोच रहा हूं कि कि आज यहां पर खाना डाला नहीं है बस अभी यहां पर पानी रखा था और इन्होंने अंडे भी दे दी हैं तो अभी इसको पुचा क्या हूँ मुचे एक मुचे यहां ठाइमक्म पाराओ यहां तो अभी इस वाली गाड़े इससे लिया आता हूँ described और विश्वे και पानी का वहां पर लगा सकता हूं बट उसके लिए अभी इतना बैलेंस है नहीं अभी तो manually ऐसी water tank वाला यूज़ करना पड़ेगा पाइंट देने के लिए water tank मुझे एक मिला था यहाँ पे इसके अंदर रखा हूँ है उसको लिए चलता हूँ और बाकी अभी general store पे जाएंगी तो एक वाँ से भी लियाँगा यह रहे यहाँ पे रखाव है यह होगे इसका पानी का और यह जो एक की बासकेट है इसको भी ठालता हूँ अभी कुछ एक इनों ने दे भी दिये हैं यह एक भी इसी में collect कर लेते हैं बाकी इसको भी ऐसी बंद करें चोड़ देते हैं यह एक भी में को sell करने पड़ेंगे यह बैलेंस बहुत कम है और काफी थाई चीए पचेस करनी है तो शुरू में ऐसी करना पड़ता है एक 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 भी कीमती होता है तो अभी एक काम करता हूं पहले तो मैं इस मुल्की को बंद पचाओं और उसके बार यह जितना भी काम रहता है में पास बोड़ प्लैंक उंदर पड़े हुए हैं और इसके पानी की बकेट यह इसको भी अंदर रख देते हैं यह भी आ गई औ और अभी के अभी मैं यहां से उठा लूँ या मैंने काफी सारे यह प्लैंक्स बना के रखे वेए तो पहले तो इस घर का काम कम्पीट कर लूँ गर में तो एक दो प्लैंक को लगाने रहे हैं एक तो यह यहां पर लगाना है और ऊपर का रह रहा होगा ऊपर इधर तो लगया सारा के सारा यहां पर है और यह प्लैंक्स हाथ में आ गया अब लेके पहले बाहर रख्या हूं और यह वाला घर तो वही स्टार्टिंग वाला घर है ज्यादा कुछ हास है ने इसमें यह छोटा है इसलिए मुझे पसंद है बाकि यह काव यहां पर रख्या हूई है यह किचेन है यहां पर चोटी सी और चोटा है ठीक है तो बड़े वाला ज्यादा कुछ काम में तो आता निया इसलिए मैंने चोटे वाला चूस किया और बाकि यह यह तो बहुत व्यासे यूज में लेना भी नहीं यह अब कर लूँ अपना काव बान क्योंकि अभी काव तो मुझे लेकर आनी है सबसे पहले काव ही लेकर आउंगा मैं और यह यहां पर अभी पड़े हैं काफी सारे प्लैंक में रेडिक कर रख हैं तो यह तो भी हो जाएगा काम कंप्लीट अघर का रह गया यह कि आपहर जो पेश्चर आपहरे अचे नीचे का कहीं का रहया यह इदर का रह रहाए पीछे का पोजिशन हो concept यह एक पॉजिशन में का पोजिशन है एक पॉजिशन है एक पॉजिशन है ऑर मिडेल का पॉजिशन भी और यह पूरा जिता हूं यह फ्रंट का पॉश्यम में राड़ी हो गया और अब यह गेट लगाने हैं गेट के लिए प्लैंक चीए एक प्लैंक का ओच यह होगा और मैटल पीस फोरे से बच्चे पड़े में पास मैटल पीस तो मैं लगा दूगा मैटल पीस मैं ले किया था एक जाके फ्लैंक का तो हो गया और मैटल पीस यहां दस पड़े हैं यह वाला गेट पीस फिलाल खोल ले और अभी सैड के गेट भी लगाने पड़ेंगे इधर के गेट तो दोनों छोटे वाई लगेंगे यहां पर यह हो गया और एक यह हो गया और अभी मुझे इनके लिए फूट्र वाटर बॉल हो गया यह वाला और अभी इनके पानी की मुझे लेके आना पड़ेगा पकट से डालना पड़ेगा इसके अंदर खाना भी मुझे जो है अभी लेके अना पड़ेगा है थोड़ा सा प्लेडा लग गया शयाध एक मैड़ इसको आपगया फिर प्र ini होगे दो इसे प्लैंक रेड़ी कर लेंगे और फिलाल अभी शायद थोड़े से कम पड़ जाएंगे देख लेंगे वो जो है कितने कम पड़ रहा है अभी यह इसके लिए आर्ट हो चाहिए तो इसका तो काम हो जागा वाटर बॉल्स का और चिकन कूप के लगाने उसके लिए चाहिए जाए मुझे और रैडि करने पड़ेंगे यह कर ने हुग जाए इसके लिए बारा और इदहरमी में कर सादी करेंगे करेंड़ के इसका और इसका। तोustर City है और बेंदे बाटर भी अधड़ ईदर्द में बार्वल रेडी कर देबरी लिया ने। चाहिए इस तर्ट से लगाने इसमें यह रहे चाहिए जाहिए और कितने हुए है यह चाहरी हुए है एक्जेक्टली यह भी राड़ी हो गया तो अपना काउब इनिशल काम हो गया पूरा अब मैं इसमें काउस लाके रख सकता हूं और पानी के लिए में पस अभी यह वाला ह है यह स को पार करना है और दूसरे से कम जाता हूं के शोड़ कट पड़ता को रहा है कूछ आगे सामने जर्णAL STORE और अब रिडिर काफे सारे चेंजिस हुए है जर्णAL STORE में तो ज्यार्डा कुछ हुआ नहीं है। होगे चेंज समय और हमें हाड़वे स्टोर अदिशु आपकोः चोगा मेब हमें अद। सबसक्राल के नियुक्त कोई की बिचा आती है कोई कॉपी मशीन की चलती नहीं, ये कोला वाली मशीन भी चलती नहीं है, तो ही सब ऐसी है, बाकी अपनी वियाली स्क्रीन चलती है, जहां से मैं समान वगारा परचेस कर सकता हूँ, और फिलाल मुझे काउ देखनी है, काउ कितने की आती है, मेरे पास अभी 1567 डोलर है, खाली, और अगर मैं काउ ये वाली लूँ, डेरी काउ 650 की, और बुल है 800 का, तो 1450 डोलर तो मुझे इनी लिए चाहिए, और ये दोनों मुझे लेनी पड़ेंगी, तब ही बेबी काउ होएंगी, तब ही आगे थोड़ा बिजनेस ग्रो होगा, क्योंकि milk का production बढ़ेगा, और बाकी चीज़े मैं ले पाऊंगा, और उसके लावा मुझे इनके लिए खाना भी लेना पड़ेगा, क्योंकि खाने का ये मैं ग्रेंडी नहीं लगा सकता, और अभी मैं windmill नगा सकता, तो water tank भी लेना पड़ेगा, एक water tank ले लेता हूं, दो bag of weed ले लेता हूं, और एक bucket चाहिए हो, ये इनका milk की निकालने के लिए, कि milking machine भी काफी दाए महेंगी है, तो अभी ये भी purchase नहीं कर सकता, अभी एक steel वाली bucket ले लाता हूं, तो अभी 98 डॉलर हो गए, और अभी इने ले जाके पहले रैंच पे रखके आता हूं, उसके बाद वापिस हाखे, एक बार में cow लेके जाओंगा, और एक बार में bull लेक करके, बाकी देखते हैं, अभी 7 बच गया है, अगर ज्यादा अंधेरा हो गया, तो फिर कलाना पड़ेगा, क्योंकि 8 बचे जन स्टोर बंद हो जाता है, और शाद बाद में टाइमिंग चेंजिस की हुई है, नो बचे की टाइमिंग हो गी है, वो देख लेंगे एक बार, और अभी शाम को जब संसेट हो रहा है, तो काफी सही यहाँ पर लाइट आ रही है, अब एकदम से अंधेरा होने वाला है, मुझे पता है, इस गेम पर एकदम से अंधेरा हो जाता है, अभी यहाँ से निकलते हैं, और इस बार में ट्रीस नहीं काटने वाला, पिछली बार अभी बार में शारे ट्रीस काट के पिछली अफ एरिया वाहं पर सामने मांटेन के ऊपर जो है, वहां पर लगजरी हाउस बनाए था, उस शक्कर में यहां के साई ट्रीस बाद में काफी ज़गा लग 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 रहे थे और अभी लाइट ओन कर लूं प्यों का अभी तो दो डाल दूंगों तो 14 हो जाएंगे यह हो गए और बाकी अभी पाइं डालना है तो बकेट लेता है पानी के लिए अभी एक काम करता हूं रख देता हूं ना रात हो गई घर के अंदर चलते हैं सुबह करेंगे इस काम को हो यह करें है ऑपने घर में यहां पर इस चली नहीं अब अब यह थो चीज्व पर आप चलेगा और ऑट बडत करेंगे कुछ रीचनम और चलने वाले वाला है फिलाल तो काम बढ़िया यह लाइट यहां पर एक लाइट और रहोनी चाहिए इसाइड यह तो बटन इसकी कही है इतनी लाइट है और यह टीवी तो देखा ही है टीवी तो कुछ ऐसा खास नहीं आता दो तिन चैनल लिया आते हैं अभी फिलाल आठ से उपर का टाइम हो चुका है तो सोचाता हूँ अभी नेक्स देगी सुबह हो गी है और अब निकलता हूँ फटाफट की पैदल पैदल जाना है अभी जरनल स्टोर तक और उससे पहले यहां पर पाइं डालता हूँ और अभी अर्ली मॉर्निंग है एक बकेट आगया पानी और यह इसके डाल दी और वैसे मैं टैंक से डायट नि जाल सकता हूँ यह बकेट से डालना पड़ेगा इतना पानी काफी है इस बकेट को यहां रखके वोटर टैंक को भी स्टार देता हूँ और अब चलता हूँ चर्णल स्टोर फे पैदल पैदल यहां से जादू निया एक मिनटी लगी दोड़की यहां तक आने में बस काउ के लिए टाइम लगी है कि काउ काफी जाद सलो चलती है और पहले काउ पच्छेस कर लेता है काउ के तीन कलर की ऑप्शन है यही ले जाते है अभी एक काउ लेके इसको चेक आउट करते हैं और इसको ल पहुचा दूँगा अब यह है कि इसके साथ सा थोड़ा सलो चलना पड़ेगा काफी दूर तक चलिया आती है इसली मिलती भी नहीं है अब इसको फ्रीली यहां छोड़ेते हैं इसके खाने का पानी का इंजाम तो कहीं रखे है और वैसे मैं एक सामने ना लाइट भी इंस्टॉल कर देता हूं कि अभी यह थोड़ा अंदेरा होगा बाईश परणे वाली तो बुल भी आ चुका है बुल को भी लिया हो और वैसे प्रॉपर दिन हो रहा है मतला बारा बज़ रहा है दिन के और मौसम इतना खराब है कि ऐसा लग रहा है जैसा रात होने वाली हो और यहली काव भार निकलने के लिए भागेगी तो इसको वटा वट निकल के यहां से बंद कर देता है चलों यह दोनों तो अपने आ गए बुल भी आ गए और अपने पहले बुल और काव है और इनको नाम देना है इनका नाम देने के लिए इनके जो नेम टैक्स आते हैं वो लाने पड़ेंगे वो हार्वेस टो पे मिलेंगे वो मैं बात मिले के होगा क्योंक अब एक बैग चाहिए होगा डालने के लिए और एक बैग शायद 30 डॉलर का आता है तो अभी तो 11 डॉलर होल्टा कम पढ़ने वाले है तो अभी मैं उधर देख लेता हूं चिकन कूप में पानी का तो हो जागा पानी का तो अतना इस्यू नहीं है बड़ बस एग है मैं ए अधर प्लेस करेता हूं इधर की साइड और इसके लिए बनाने के लिए 6 फूट प्लैंक चाहिए 6 फूट प्लैंक तो एजिली बन जाएंगे और यह इधर से भी खुलता है तो फूट रफ को थोड़ा चेंज करके ना मैं इस साइड लगा रहा हूं यहां पर कहीं पर वहा तो यह होगा रेड़ी अब असके लिए फूट बैक लेके आना है तो एक सिंगल फूट बैक लेके आना है और उस फूट बैक को लाने के लिए मुझे इंके एक सेल करने पड़ेंगे तो अभी एक बास्केट रखे हुगी थी अपनी भार यहां पर यह इधर ती कहीं मैं उ खालता हूं भार जाकर उठालता हूं कर यहां तो इनके लिए खाना निया आगा तो यह मरेंगे फिर युकि इनको मैंने खाना दिया निया दो दिन से इनको आई वे दो दिन हो चुके है और एग अभी इकात को इदर दर भी पड़ा हो यहां पर तो नहीं है यह एक खड़ी वे अंदर यहां पर यह दी मैं इसमें भी वुड लोग बढ़के लेकि आया था वो फूटर बनाने के लिए वुड लोग चाहिए थे आप इसके मैं फ्यूल देख फ्यूल भी काफी कम है एक काम करता हूं फ्यूल भी डाय जाता हूं इसमें से इतने फ्यूल में चल जाएगा काम एजिली और जनल सोट जाके वैसे एक गिरे में का बैक लेकि आरहा है ज्यादा कुछ नहीं है बाकी सारा समान तो भी है यह बेसिक ज़रूरत का बस फटा फट जाकर लेकि आता हूं और यह बहार से चलते हैं यह चोटकट से चलता हूं चोटकट से लिए जाँ यहां से बैस गाड़ी के आप पाक रहता हूं यह एक्स अनलोड करने ही ज़रूत नहीं है यह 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 बाद चल जाका यह एक्स है कितने तो सैल में देख लेता हूं अभी दस आएगे हैं साट डॉलर मिल गए तो 79 डॉलर हो गया है मैं देख लिता हूं क्योंकि दो बैक से ठीक रहेगा क्योंकि दो बैक तो चाहिए इतना तो मुर्गया खाई लेंगे बस दो बैक लेले बाकी और कुस्तों भी लेना नहीं है अभी तो बहुत पेसिक है कि इनिशली अभी थोड़ा था अमाउंट आना शुरू हो जाए उसके बाद परचेस करन नहीं परचेस करना शुरू करेंगे आप इनि लेके चलता हो मुर्गयों खाहन डालता हूं क्योंकि काफी टाइम हो चुका है वह मौसम कभी दूप निकल रही है कभी बारिश का मौसम हो रहा है पर बारिश जो यहां तो इस बार तो काफी सनो पढ़ी थी सर्दियों में त बागने के लिए तैयार यह खाने का हो गया अफल और पानी की तुँ बकेट रगें ऑगर क्या इसके तुए पाने का होगा यहां आंपे होगी तु फ़ीजा पनी का बलंग से खिले तो तो यहां पर लाइट थोड़ी आही रही है और बाकि इधर काउस को भी देख लेते हैं और यह गाड़ी को मैं इसके अंदर पार्क रहता हूं यहां कि अभी यहां पर ठीक है अब इनको काँ मुझे निकालना है तो मिल्क मैं इसका कल नेका लूगा और मिल्क को सेल करके अच्छाका सा माउट आजागा अभी अब ही इंकम का सोर्स यह है परकी इक चीज़ से अब कमा सकता हूं कि जो ट्रीस हैं को काटके मैं इनके वरन प्लैंक्स बनाके उनको सेल करके आसकता हूं वह भी हार्डवेस्टोर पे सैल हो जाते हैं तो दो-तिन तरीकें हैं अभी कमाई करने के उसके बाद पिक्स ले आएंगे और पिक्स से तो काफी अच्छी खासी कमाई हो जाती है आज के लिस वीडियो में इतना ही वीडियो पसंद आई तो लाइक करते हैं चैनल आए लेक्ड़ जा लेवाद कर दून कहा वीडियो करते हैं